हेलो यूट्यूब फैमिली, एक बार फिर से आप सभी का मोस्ट वेलकम है हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है SUCCESS MANTRA BY DEEPAK RAI sir. एक बार फिर से मैं आपकी क्लास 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 में हाजिर हुई हूँ और क्लास में अपने जीके जीएस के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने से पहले जैसा कि हम आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट सी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं कि Unacademy जो कि इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है, ये आ, इस बार आपके लिए ले आया है 25 April से 28 April तक सबसे बेस्ट ऑफर। इसमें आपको 20% तक का ऑफ देखने को मिलेगा। मीन्स Unacademy ने एक बहुत ही अच्छा ऑफर हमारे सामने रखा है जिसमें हम चीज़ों को बहुत ही आ, कम प्राइजेज़ में अचीव कर सकते हैं एंड हम बहुत अच्छे से अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं, वो भी 20% डिस्काउंट के साथ में। देखते हैं कि Unacademy ने इस बार हमारे लिए क्या-क्या ऑफर्स लाए हुए हैं। देखिए, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे स्क्रीन पर कि 3 मंथ का सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो आपको 3759 का पड़ेगा। 6 मंथ्स का अगर आप लेते हैं 6719 का पड़ेगा। 12 मंथ्स का अगर आप लेते हैं तो फिर 8239 का पड़ेगा। ये सारे प्राइजेस जो है ये UPPSC और UPSSSC category में ऑफर्स हैं। बाकी हर डिपार्टमेंट में बहुत ही अच्छे ऑफर्स जो है Unacademy प्रोवाइड कर रहा है। बात करें अगर हम लेखपाल की तो देख सकते हैं आप कि कितने कम प्राइजेस में आपको बेहतरीन तैयारी करवाई जाएगी। और 20% ऑफर पाने के लिए आपको हमारा यूज़ कोड करना है क्या, SUCCESSMANTRA का, जिससे आपको क्या मिलेगा, डायरेक्ट 20% का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। साथ ही साथ हम आपको बताएँ कि Unacademy में इस टाइम लर्निंग फेस्टिवल चल रहा है। लर्निंग फेस्टिवल अगर हम बोले तो जो हमारे नीट यूजी जैसे कोर्सेज हो गए, साथ ही साथ अगर आपको मैं बताऊँ तो एट टू ट्वेल्व की जो क्लासेस होती हैं, मीन्स बहुत सारे छोटे बच्चों के लिए क्लास 8 से लेकर क्लास 12 की जो क्लासेस होती हैं, ये आपको 45 डे का प्लस का सब्सक्रिप्शन है जो कि कितने में मिल रहा है, 219 में मिल रहा है। और इसको, इस पर भी आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप हमारा यूज़ कोड SUCCESSMANTRA करते हैं, ठीक है। तो Unacademy ने बहुत ही अच्छा ऑफर लिया हुआ है। अगर आप Unacademy के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप अभी हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ आपको Unacademy का लिंक मिलेगा, वहाँ से जाकर आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। और साथ ही साथ हमारा कोड लगाना मत भूलिएगा, जिससे आपको 20% का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। तो चलिए चलते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ एंड देखते हैं कि आज के वीडियो में हमारे लिए किस टाइप के क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर 1 आपकी स्क्रीन पर है, सांची स्तूप का निर्माण किसने कराया। बात करें अगर हम सांची स्तूप की तो पूछा जा रहा है आपसे कि सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया है, चंद्रगुप्त ने, बिंदुसार ने, या फिर अशोक ने, या फिर कौटिल्य ने। तो आपको याद रखना है इसका राइट आंसर कि सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया, अशोक ने करवाया। इट मीन्स कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी अशोक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, सांची का स्तूप किस राज्य में है, मीन्स सांची का स्तूप किस राज्य में अवस्थित है ये आपसे पूछा है। मध्य प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में या फिर महाराष्ट्र में। तो आपको क्या याद रखना है कि जो सांची का स्तूप है ये मध्य प्रदेश में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? सांची का स्तूप आपका मध्य प्रदेश में स्थित है। और अगर हम जिले की बात करें तो मध्य प्रदेश में एक जिला है रायसेन का जिला। मध्य प्रदेश में एक जिला है जिसका नाम है रायसेन जिला। इसी जिले में अवस्थित है सांची का स्तूप। क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपके सामने, प्राचीन भारत का सबसे पुराना राजवंश कौन सा है? पूछ रहा है आपसे कि प्राचीन भारत का सबसे पुराना राजवंश कौन सा है, ये आपको बताना है। राष्ट्रकूट, चालुक्य, पल्लव या फिर सातवाहन। तो प्राचीन भारत का सबसे पुराना राजवंश कौन सा है ये आपको बताना है। तो आप इसका आंसर का राइट आंसर क्या करेंगे कि जो सातवाहन वंश है इसे ही प्राचीन भारत का सबसे पुराना राजवंश माना जाता है। यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी सातवाहन वंश। क्वेश्चन नंबर फोर है आपकी स्क्रीन पर, संगम साहित्य भारत के किस राज्य से जुड़ा है? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपको कि संगम साहित्य जो है वो भारत के किस राज्य से जुड़ा हुआ है? बिहार, तमिलनाडु, महाराष्ट्र या फिर पंजाब। तो आपको क्या याद रखना है इसका राइट आंसर कि जो संगम साहित्य है वो ज़्यादातर दक्षिणी राज्यों से जुड़ा है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B Tamil Nadu. Tamil Nadu राज्य से आपको संगम साहित्य जो है जुड़ा हुआ मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, question number five. Question number five है, सेंट थॉमस केरल कब पहुंचे थे? सेंट थॉमस केरल किस टाइम में पहुंचे थे ये आपको बताना है। चौबीस ईस्वी में, बयालीस ईस्वी में, बावन ईस्वी में या फिर एक सौ बासठ ईस्वी में। तो जो सेंट थॉमस थे वो केरल कब पहुंचे थे? बावन ईस्वी में पहुंचे थे। कब पहुंचे थे? बावन ईस्वी में पहुंचे थे। और साथ ही साथ ये माना जाता है कि प्रभु यीशु के बारह शिष्यों में से एक सेंट थॉमस थे। यानी सेंट थॉमस को क्या माना जाता है? यीशु का, प्रभु यीशु के बारह शिष्यों में से एक शिष्य इन्हें भी माना जाता है, ठीक है। तो कभी अगर आपसे पूछे कि सेंट थॉमस कौन था तो आप कहेंगे प्रभु यीशु के जो बारह शिष्य थे मेन, उनमें से सेंट थॉमस एक थे और जो कि भारत कब आए थे, भारत में केरल कब पहुंचे थे? बावन ईस्वी में पहुंचे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, question number six. Question number six आपसे कह रहा है कि किसके शासनकाल को प्राचीन भारत का स्वर्णिम काल कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है एंड ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत टाइम रिपीटेड रहता है कि किसके शासनकाल को प्राचीन भारत का स्वर्णिम काल कहते हैं? गुप्त शासन, मुगल शासन, मौर्य शासन या फिर वर्धन शासन। तो आपको क्या याद रखना है इसका राइट आंसर कि गोल्डन एज किसे कहा जाता है? गुप्ता डायनेस्टी को, यानी गुप्त शासन को कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का right answer option number A गुप्त शासन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, question number seven. Question number seven आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से भारतीय नेपोलियन किसे माना जाता है? बात करें अगर हम भारतीय नेपोलियन की तो भारतीय नेपोलियन किसे माना जाता है ये आपको बताना है। चंद्रगुप्त मौर्य, समुद्रगुप्त, अशोक या फिर हर्षवर्धन। तो आपको क्या याद रखना है इसका राइट आंसर कि जितने भी इतिहासकार हैं उसमें से एक इतिहासकार हुए थे विंसेंट स्मिथ। कौन हुए थे? विंसेंट स्मिथ हुए थे। और विंसेंट स्मिथ ने ही समुद्रगुप्त को इंडियन नेपोलियन ऑफ इंडिया की उपाधि दी थी। तो आपको इसका राइट आंसर क्या याद रखना है? समुद्रगुप्त। भारतीय नेपोलियन किसे माना जाता है? समुद्रगुप्त को। और ये उपाधि किस इतिहासकार ने दी थी ये भी कभी-कभी आपसे पूछ लेता है। तो आप याद रखेंगे कि जो विंसेंट स्मिथ थे इन्होंने ही इन्हें जो है नेपोलियन ऑफ इंडिया कहा था। तो क्यों और क्यों कहा था ये भी आप जान लीजिए कि समुद्रगुप्त के ही टाइम पे जो गुप्त वंश था वो बहुत ही ज़्यादा उसका विस्तार हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर question number eight. Question number eight आपसे कह रहा है कि मेघदूत के लेखक कौन थे? कौटिल्य, कालिदास, बाणभट्ट या फिर भास्कराचार्य। तो आपको क्या याद रखना है कि मेघदूत के जो लेखक थे वो कौन थे? कालिदास थे। मेघदूत के जो लेखक थे कालिदास थे। और अगर मैं आपको कालिदास के बारे में बताऊं तो ये संस्कृत भाषा के सबसे महान कवि और नाटककार थे। कालिदास कौन थे? संस्कृत भाषा के सबसे महान कवि और नाटककार थे। और इन्होंने किस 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 रचना की है? मेघदूत की रचना की है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर question number nine. Question number nine आपसे कह रहा है कि मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? बात करें अगर हम मुद्रा राक्षस की तो मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? वात्स्यायन, विशाख दत्त, विष्णु शर्मा या फिर वराह मिहिर। तो वो मुद्रा राक्षस की जो रचना है वो किसकी है? विशाख दत्त की है। मुद्रा राक्षस किसने लिखी है? विशाख दत्त ने लिखी है। और इस ग्रंथ में मौर्य इतिहास, स्पेशली चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन पर आ, सारी चीज़ों का मतलब डिस्क्रिप्शन हमें देखने को मिलता है, डिस्क्राइब किया गया है। तो इसमें किस वंश के बारे में लिखा हुआ है? तो मौर्य वंश के बारे में। मौर्य इतिहास में भी किसके बारे में? तो ज़्यादातर चीज़ें हमें मुद्रा राक्षस में किसके बारे में देखने को मिलेंगी? चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में देखने को मिलेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर question number ten. Question number ten आपसे कह रहा है कि आर्यभट्ट था एक प्रसिद्ध। बात करते हैं आर्यभट्ट की कि आर्यभट्ट क्या था? चिकित्सक, खगोलवेत्ता, चित्रकार या फिर वैज्ञानिक। तो आपको क्या याद रखना इसका राइट आंसर खगोलवेत्ता। आर्यभट्ट कौन थे? खगोलवेत्ता थे। और आर्यभट्ट गणितज्ञ भी थे। आर्य आर्यभट्ट को गणितज्ञ में भी काफ़ी अच्छी अच्छा ज्ञान था, तो ये गणितज्ञ भी थे, ये खगोलवेत्ता भी थे और साथ ही साथ ये ज्योतिषविद भी थे। इनके पास इन तीनों चीज़ों में महारत हासिल थी, गणितज्ञ में, साथ ही साथ किसमें, खगोलवेत्ता में और ज्योतिषविद में। तो आप इसका राइट आंसर क्या टिक करेंगे? ऑप्शन नंबर सी खगोलवेत्ता। और अगर गणितज्ञ दिया होता कभी ऑप्शन में और बाकी सारे ऑप्शन, तो आप गणितज्ञ को टिक करते। मतलब कि इन तीनों में से कोई भी ऑप्शन आपको स्क्रीन ऑप्शंस में से दिखेगा तो आप उसको टिक करिएगा। आर्यभट्ट ये तीनों थे, खगोलवेत्ता, गणितज्ञ और ज्योतिषविद तीनों थे। कभी कभी ऐसा हो कि खगोलवेत्ता और ज्योतिषविद ऑप्शन में ना दिया रहेगा, सिर्फ और सिर्फ गणितज्ञ दिया रहेगा, तो आप बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ गणितज्ञ को टिक करिएगा, गणितज्ञ भी राइट आंसर होगा। बट हमारे ऑप्शन में खगोलवेत्ता दिया हुआ था क्योंकि क्योंकि आर्यभट्ट एक खगोलवेत्ता भी था, इसलिए हम टिक करेंगे इसका ऑप्शन नंबर सी खगोलवेत्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर question number eleven. Question number eleven आपसे कह रहा है कि आर्यभट्ट एक महान क्या थे?
राजनीतिज्ञ, खगोल शास्त्री, प्रशासक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप इसका राइट आंसर क्या याद रखेंगे? आर्यभट्ट एक महान खगोल शास्त्री थे, ठीक है। बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ और देखते हैं कि आज की वीडियो में आपके लिए किस तरीके के क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपसे कह रहा है कि पल्लवों ने शासन किया किस स्थान में? मदुरई से, तंजौर से, तिर, तिरुचेंदूर से या फिर कांचीपुरम से। तो आपको बताना है कि पल्लवों ने कहाँ से शासन किया था। तो ये बात करें अगर हम पल्लवों की, तो पल्लव जो है वो दक्षिण भारत का राजवंश था और इन्होंने कब राज्य किया था? चौथी शताब्दी में राज किया था। तो आपको स्थान याद रखना है कि पल्लवों ने शासन किया था कांचीपुरम से। कहाँ से किया था? पल्लवों ने शासन किया था कांचीपुरम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, question number thirteen. Question number thirteen आपसे कह रहा है कि चोल राजवंश का संस्थापक कौन था? बात करें अगर हम चोल राजवंश की, तो चोल राजवंश का संस्थापक कौन था ये आपको बताना है। राजेंद्र प्रथम, बलबन, दंती दुर्ग या फिर विजयालय। तो आपको क्या याद रखना है इसका राइट आंसर, चोल साम्राज्य की जो स्थापना थी वो किसने की थी? विजयालय ने की थी। किसने की थी? चोल राजवंश की स्थापना किसने की थी? विजयालय ने की थी। और जो कि आरंभ में पल्लवों का एक सामंत का सामंती सरदार था, मतलब स्टार्टिंग में जो पल्लव राज्य करते थे उसमें सामंती सरदार था कौन? विजयालय। और इसी ने जो है चोल राजवंश की स्थापना की थी। तो आई होप कि ये क्वेश्चन आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number fourteen. Question number fourteen आपसे कह रहा है कि तंजावुर के बृहदेश्वर मंदिर को किसने बनवाया था? बात करें अगर हम तंजावुर के बृहदेश्वर मंदिर की बात करें, तंजावुर के बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? ऑप्शंस दिए हुए हैं आपके पांड्य शासकों ने, चोल शासकों ने, चालुक्य शासकों ने या फिर पल्लव शासकों ने। एंड आप देख सकते हैं कि इसमें जितने भी क्वेश्चंस को इंक्लूड किया गया वो आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। तो इसको एज अ मॉक टेस्ट आप सॉल्व करिएगा एंड हमें वीडियो के लास्ट में बताइएगा कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस में से आपके कितने क्वेश्चंस करेक्ट होते हैं। तो बात करें अगर हम तंजावुर के बृहदेश्वर मंदिर की, तो इसको इसका निर्माण किसने करवाया था? चोल शासकों में कर, चोल शासकों ने करवाया था। कभी कभी आपसे पूछता है कि किस वंश में इसका निर्माण हुआ है, तो चोल वंश याद रखिए। किसने करवाया? चोल शासकों ने करवाया है, ठीक है। और बात करें कि चोल शासक में किसने करवाया है, तो वो भी आप याद रखिए, राजराज प्रथम ने। किसने? राजराज प्रथम ने इसका निर्माण करवाया है, ठीक है। आई होप कि ये क्वेश्चन आपको क्लियर होगा। और इसी वजह से जो राजराज प्रथम ने इसका निर्माण करवाया, इसीलिए तंजावुर के बृहदेश्वर मंदिर को हमें जो है राजराजेश्वर मंदिर के नाम से भी कहीं कहीं किताबों में देखने को मिलेगा। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, question number fifteen. Question number fifteen आपसे कह रहा है कि ग्रामीण स्वायत्तता किसके शासनकाल की विशिष्टता थी? बात करें अगर हम ग्रामीण स्वायत्तता की, तो किसके शासनकाल की विशिष्टता थी ये आपको बताना है। चोल वंश की, मौर्य वंश की, सातवाहन वंश की या फिर कुषाण वंश की। तो मैं आपको बताऊं कि जो ग्रामीण स्वायत्तता थी ये किसके शासनकाल की विशिष्टता थी? चोल वंश की विशिष्टता थी। तो ये क्वेश्चन का आंसर आप लर्न रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, question number sixteen. Question number sixteen आपसे कह रहा है कि किला राय पिथौरा का निर्माण कराया गया था। बात करें अगर हम किला राय पिथौरा की तो इसका निर्माण किसने करवाया था? जयचंद ने, राय राम बहादुर ने, पृथ्वीराज चौहान ने या फिर राजा पिथौरागढ़ ने। तो जो किला राय पिथौरे का निर्माण था वो किसने करवाया हुआ था? जयचंद, राय राम बहादुर, पृथ्वीराज चौहान या फिर राजा पिथौरागढ़ ने करवाया हुआ था। तो आप क्या याद रखेंगे इसका राइट आंसर कि जो राय पिथौरा का निर्माण है वो पृथ्वीराज चौहान ने करवाया था। किसने करवाया था? राय पिथौरा का निर्माण पृथ्वीराज चौहान ने करवाया हुआ था। गलती से भी राजा पिथौरागढ़ देख के आप इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी नहीं टिक करेंगे एग्जाम में। ये ऑप्शन सिर्फ और सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए है। क्लियर आंसर आप क्या याद रखेंगे, किला राय पिथौरे का निर्माण पृथ्वीराज चौहान ने करवाया था और जिसे राय पिथौरा के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर question number seventeen. Question number seventeen आपसे कह रहा है कि हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी? नालंदा, कन्नौज, प्रयाग या फिर थानेश्वर। तो आप क्या याद रखेंगे इसका राइट आंसर कि जो हर्षवर्धन की राजधानी थी वो कहाँ पर थी? कन्नौज में थी। हर्षवर्धन की राजधानी कन्नौज थी और बाद में हर्ष ने अपनी राजधानी जो है थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित कर ली थी। ठीक है, तो इन्होंने कहाँ से कहाँ अपनी राजधानी स्थानांतरित की थी? थानेश्वर से कन्नौज की थी। तो आप इसका राइट आंसर क्या लगाइएगा? ऑप्शन नंबर सी कन्नौज लगाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर question number eighteen. Question number eighteen आपसे कह रहा है कि भारत में इस्लाम धर्म का आगमन सर्वप्रथम किसके माध्यम से हुआ? भारत में इस्लाम धर्म किन शासकों के माध्यम से आगमन किया है? खिलजी शासकों के माध्यम से, गुलाम शासकों के माध्यम से, अरब शासकों के माध्यम से या फिर तुर्क शासकों के माध्यम से। तो जो भारत में इस्लाम धर्म था ये कैसे जो है फैला था? अरब शासकों के माध्यम से। किसके? अरब शासकों के माध्यम से, क्योंकि अरब शासक ही सातवीं शताब्दी में दक्षिण भारत में आए थे और इन्हीं के माध्यम से इस्लाम धर्म का आगमन हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर question number nineteen. Question number nineteen आपसे कह रहा है भारत के प्रथम सूफी संत कौन थे? बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है कि भारत के प्रथम सूफी संत कौन थे? शेख हमीदुद्दीन, शेख निजामुद्दीन औलिया, शेख कुतुबुद्दीन औलिया या फिर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। तो आपको बताना है इसका राइट आंसर कि भारत के प्रमुख सूफी संत कौन थे। तो आपको क्या याद रखना है इसका राइट आंसर, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। कौन थे? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती थे। तो आप क्या याद रखेंगे कि भारत के प्रथम सूफी संत कौन थे? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती थे। बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर question number twenty. Question number twenty आपसे कह रहा है कि तेरहवीं शताब्दी में राजस्थान में माउंट आबू में प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर किसने बनवाया था? बात करें अगर हम हम दिलवाड़ा मंदिर की तो ये किसने बनवाया था? महेंद्र पाल ने, राज्यपाल ने, महीपाल ने या फिर तेजपाल ने। तो आपको बताना है इसका राइट आंसर कि किसने बनवाया था। तो राजस्थान के माउंट आबू में जो प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर है उसका निर्माण तेजपाल ने करवाया था। किसने करवाया था?
तेजपाल ने करवाया था। और राजस्थान में माउंट आबू के दिलवाड़ा में आपको कुल पाँच जैन मंदिर देखने को मिलेंगे। कितने? पाँच जैन मंदिर देखने को मिलेंगे। और दिलवाड़े मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो वो भी आप याद रखिए, ऑप्शन नंबर डी तेजपाल ने करवाया हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, question number twenty one. Question number twenty one आपसे कह रहा है कि दक्षिण भारत को विजय करने वाला पहला मध्यकालीन शासक कौन था? दक्षिण भारत को विजय करने वाला पहला मध्यकालीन शासक आपको बताना है कि कौन था। अलाउद्दीन खिलजी, शेर शाह सूरी, शाहजहां या फिर अकबर। बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है कि दक्षिण भारत पर विजय किसने पहले प्राप्त की हुई थी? तो option number A Alauddin Khilji ने। अलाउद्दीन खिलजी ही ऐसा मध्यकालीन शासक था जिसने दक्षिण भारत को विजय किया हुआ था। तो I hope कि इस क्वेश्चन, ये इस क्वेश्चन का आंसर आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर question number twenty two. Question number twenty two आपसे कह रहा है कि निम्न में से किसके साथ श्री कृष्ण देवराय के मित्रवत संबंध थे? बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है। ब्रिटिश के साथ में, डच के साथ में, पुर्तगाली के साथ में या फिर फ्रांसीसी के साथ में। तो जो श्री कृष्ण देवराय थे उनके मित्रवत संबंध किसके साथ थे? ऑप्शन नंबर सी पुर्तगालियों के साथ में थे। पुर्तगालियों के साथ में श्री कृष्ण देवराय जिन्होंने विजयनगर राज्य की स्थापना की थी उनके बहुत ही मित्रवत संबंध थे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप क्या टिक करेंगे? ऑप्शन नंबर सी पुर्तगाली टिक करेंगे। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर question number twenty three. Question number twenty three आपसे कह रहा है कि हजारा रामास्वामी मंदिर, हजारा रामास्वामी मंदिर और विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण कराया गया था। किसने कराया था ये आपको बताना है। प्रताप रुद्रदेव ने, रवि वर्मा प्रथम, कृष्णदेव राय या फिर छत्रपति शिवाजी ने। तो आपको बताना है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि जो हजारा रामास्वामी मंदिर है और विट्ठल स्वामी मंदिर है इसका निर्माण किसने करवाया था? श्री कृष्ण देव राय ने करवाया था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B C Shri Krishna Dev Rai हो जाएगा। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number twenty four. Question number twenty four आपसे कह रहा है कि विजयनगर साम्राज्य के अवशेष क्या, विजयनगर साम्राज्य के अवशेष कहाँ पर पाए जाते हैं? बीजापुर में, गोलकुंडा में, हम्पी में या फिर बड़ौदा में। आपको बताना है इसका राइट आंसर कि विजयनगर साम्राज्य के अवशेष कहाँ पाए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि विजयनगर साम्राज्य के अवशेष हम्पी में पाए जाते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हम्पी हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है आपके सामने question number twenty five. Question number twenty five आपसे कह रहा है कि वह इतावली यात्री क्या, वह इतावली यात्री जिसने विजयनगर साम्राज्य का अत्यंत प्रशंसात्मक विस्तृत वर्णन किया है वह कौन है? मार्को पोलो, बारबोसा या फिर निकोलो कोंटी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो निकोलो कोंटी था ये इटली का एक यात्री था। निकोलो कोंटी जो था ये कहाँ से बिलोंग करता था? ये इटली का एक यात्री था, ठीक है, इटली का एक यात्री था। और इसी ने जो है श्री कृष्ण देवराय प्रथम के शासनकाल में विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की थी। किसके शासनकाल में? श्री कृष्ण देवराय प्रथम के शासनकाल में विजयनगर साम्राज्य की जो है यात्रा की थी। और इसने जो है विजयनगर साम्राज्य का अत्यंत अच्छे तरीके से, प्रशंसात्मक तरीके से वर्णन किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है क्या आप याद रखेंगे? Option number B Niccolo Conti. बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है आपके सामने question number twenty six. Question number twenty six आपसे कह रहा है कि मुगल लोग कौन थे? अफगानी थे, मंगोली थे, अरबी थे या फिर चगताई तुर्की थे? तो आपको याद रखना है कि जो मुगल शासक थे वो वास्तव में क्या थे? तुर्कों की चगताई नामक शाखा से आते थे। कहाँ से? तुर्कों की चगताई नामक शाखा से आते थे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? मुगल शासक वास्तव में कौन थे? चगताई तुर्की थे। बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ आगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है आपकी स्क्रीन पे। प्रसिद्ध चित्रकार मीर सैयद अली चित्रकारी हेतु किस मुगल शासक के सहयोगी थे? बात करें अगर हम प्रसिद्ध चित्रकार मीर सैयद अली की, तो ये चित्रकारी में किस मुगल शासक के सहयोगी थे? बाबर, अकबर या फिर जहांगीर या फिर हुमायूं। तो जो प्रसिद्ध फारसी चित्रकार, क्योंकि मीर सैयद अली कौन थे? फारसी चित्रकार थे। ये किस मुगल शासक के सहयोगी थे? तो ये मुगल शासक हुमायूं के सहयोगी माने जाते हैं। इन्होंने अबू अब्दुल समद के साथ मिलकर मुगल चित्रकला की नींव रखी थी। बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ आगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है आपकी स्क्रीन पर। दिल्ली स्थित प्रसिद्ध हुमायूं के मकबरे का वास्तुकार कौन था? दिल्ली स्थित प्रसिद्ध हुमायूं के मकबरे का वास्तुकार कौन था? मिराक मिर्जा घियात, अब्दुल लतीफ़, मीर कासिम या फिर शेख आलम शाह। तो दिल्ली स्थित जो प्रसिद्ध हुमायूं का मकबरा है उसके वास्तुकार कौन थे? मिराक मिर्जा घियात थे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Mirak Mirza Ghiyath. Next question है आपकी स्क्रीन पर, question number twenty nine. Question number twenty nine आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मुगल सम्राट अशिक्षित था? ये क्वेश्चन तो आई होप कि आपको क्लियर होगा कि कौन सा ऐसा मुगल सम्राट था जो कि अशिक्षित था, जहांगीर, शाहजहां, अकबर या फिर औरंगजेब। तो इसका राइट आंसर आप क्या याद रखेंगे? अकबर। अकबर एक ऐसा मुगल सम्राट था जो कि अशिक्षित था। तो इसकी जो है ऐसे कैटेगरी में गिनती होती थी अशिक्षित राजाओं की कैटेगरी में। बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी आपके सामने। इनमें से कौन भेदभावपूर्ण कर को समाप्त सम्राट अकबर ने पंद्रह में समाप्त कर दिया था? यानी इनमें से ऐसा कौन सा कर था जिसे अकबर ने पंद्रह ईस्वी में समाप्त कर दिया था? जकात कर, जजिया कर, खराज कर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो पंद्रह ईस्वी की बात करें तो पंद्रह ईस्वी में इन्होंने कौन से कर को समाप्त कर दिया था? ऑप्शन नंबर सी जजिया कर को। जजिया कर को पंद्रह ईस्वी में इन्होंने समाप्त कर दिया था। बात करें अगर हम दास प्रथा की, तो दास प्रथा को इन्होंने पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में ख़त्म किया था। तीर्थ यात्रा कर की बात करें तो इन्होंने पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में ख़त्म किया था और पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में इन्होंने जजिया कर को पूरी तरीके से समाप्त कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, question number thirty one. Question number thirty one आपसे कह रहा है कि दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है कि दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? औरंगजेब ने, हुमायूं ने, या फिर अकबर ने, या फिर शाहजहां ने? तो जो दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद है उसका निर्माण किसने करवाया था? औरंगजेब ने करवाया था। यानी आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या याद रखना है? ऑप्शन नंबर ए औरंगजेब, ठीक है। जबकि आगरे के किले में जो मोती मस्जिद है, दिल्ली के किले का मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? औरंगजेब ने। और जो आगरे के किले में मोती मस्जिद है उसका निर्माण शाहजहां ने करवाया था। तो I hope कि ये दोनों क्वेश्चंस आपको क्लियर होंगे। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, question number thirty two. Question number thirty two आपसे कह रहा है कि अकबर के दरबार में सुप्रसिद्ध कवि कौन थे? बीरबल, बैरम खान, तुलसीदास या फिर रहीम। आपको याद रखना है कि कवि कौन थे सुप्रसिद्ध, तो आप क्या याद रखेंगे इसका right answer? Option number D Rahim. Rahim जो है वो अकबर के दरबार में सुप्रसिद्ध कवि माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, question number thirty three. Question number thirty three आपसे कह रहा है कि इबादत खाने का निर्माण, इबादत खाने का निर्माण किस मुगल शासक ने करवाया था? बात करें अगर हम इबादत खाने की, जिसे आपको कहीं कहीं क्वेश्चन में उपासना गृह के नाम से पता चलेगा, जहाँ पर हम प्रेयर करते हैं या फिर जहाँ पर हम प्रार्थना करते हैं भगवान जी से, तो वो इबादत खाने का निर्माण किसने करवाया था? औरंगजेब ने, अकबर ने, जहांगीर ने या फिर शाहजहां ने। तो आपको या क्या याद रखना है इसका राइट आंसर कि इबादत खाने का निर्माण मुगल बादशाह अकबर ने करवाया था। वो भी कब करवाया था? तो पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में करवाया था। कब करवाया था? पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में फतेहपुर सिकरी में करवाया था। तो ये रहे आज के हमारे जीके के टॉप थर्टी प्लस क्वेश्चंस। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो हमारी वीडियो को प्लीज़ लाइक करिएगा, साथ ही साथ हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिएगा कि आज के थर्टी थ्री क्वेश्चंस में से आपके कितने क्वेश्चंस करेक्ट होते हैं। तो अभी तक के लिए थैंक यू, मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। तब तक आप अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू करिए एंड साथ में जो भी हमारी वीडियोस में आपको क्वेश्चंस दिए जाते हैं उसे आप as a mock test solve करिए ताकि आपकी प्रिपरेशन बहुत ही बेहतर तरीके से हो पाए। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.